हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Sol Solutions. मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो बीकॉम ऑनर्स के स्टूडेंट्स हैं, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं, जिन्होंने अपना नवंबर दिसंबर में अपने एग्ज़ाम दिए थे थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के बीकॉम ऑनर्स वाले स्टूडेंट्स, तो उनका रिजल्ट जो है डिक्लेयर कर दिया गया है। आप इस लिंक पे आकर अपना रिजल्ट चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर कुछ वेरियस डिटेल्स फिल करनी है, जैसे आपको सबसे पहले आपको अपना कॉलेज नेम सिलेक्ट करना होगा। जो भी है आपका यहाँ पर कॉलेज नेम सिलेक्ट करेंगे, ये आपके I card पे लिखा होगा। जो सोल वाले बच्चे हैं स्पेशली ध्यान देंगे, क्योंकि आप सभी को ऐसे लिखना होता है कि नॉर्थ में कि साउथ में, तो इसमें देख लेंगे ईस्ट में मेल है कि फीमेल है, ये आप अपने I card पे चेक कर लेंगे। इसके बाद में यहाँ पर आप सभी को जो ये नवंबर और दिसंबर वाला ऑप्शन है, इस पर आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करनी। यहाँ पर आपको अपना जो भी रोल नंबर है वो टाइप करना है। इसके बाद में आपको अपना डेट ऑफ बर्थ लिखना है। डेट ऑफ बर्थ लिखने के बाद में यहाँ पर सिंपली आप अपना कैप्चर कोड फिल करेंगे और प्रिंट स्कोर कार्ड पे आप क्लिक करेंगे। इन केस किसी भी स्टूडेंट्स के रिजल्ट में या तो एन ए लिखा आ रहा है तो वहाँ पर है कि भाई रिज़ल्ट आपका उस सब्जेक्ट का अवेलेबल नहीं है, यानी उस सब्जेक्ट में आप एब्सेंट थे। और ऐसा अक्सर हो जाता है, कई बार स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम होते भी हैं, बच्चा अपीयर भी होता है, लेकिन उसके रिजल्ट में एब्सेंट शो हो जाता है। तो ऐसे केस में आपको अपने जिस भी कॉलेज में आपका सेंटर पड़ा था आपको वहाँ जाना होगा। वहाँ से आपको जिस दिन आपका एग्ज़ाम होगा उस दिन की आपको अपनी अटेंडेंस शीट लेनी होगी और उसे सोल में सबमिट करना होगा और आपका जो मार्क्स होगा वो अपडेट हो जाएगा। जिन स्टूडेंट्स का आर ए लिखा हुआ आ रहा है तो उनको रिजल्ट अवेटेड है, उनको वेट करना पड़ेगा। एब्सेंट में एन ए या ए बी लिखा आएगा। और इसके अलावा जिनके रिजल्ट में ई आर लिखा हुआ है तो वो ये समझ जाएंगे कि वो उस सेमेस्टर में उस सब्जेक्ट में उनकी बैक आई है, उस सब्जेक्ट में पर्टिकुलर तो आपको वो एग्ज़ाम दोबारा अगले साल अपीयर करना पड़ेगा। तो यानी अगले साल का मतलब क्योंकि लास्ट ईयर आपने एग्ज़ाम दिया था तो आप इसी साल अपीयर होंगे 2023 में नवंबर के करीब में। तो बाकी अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे शेयर कर सकते हो। बाकी मिलते हैं हम आप सभी से अपनी अगली वीडियो में।